जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Jyotish Ekagra चैनल में आपका स्वागत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। हमारे प्राचीन ऋषियों ने स्त्री की कुंडली में राजयोगों का वर्णन करते हुए उसके पति के लिए शुभ माना गया है। यानी कि स्त्री की कुंडली में राजयोग यदि बनता है तो विवाह उपरांत वह राजा के समय यानी रानी की तरह ऐशो आराम वैभव का पूर्ण सुख प्राप्त करेगी। ये व्यवस्था की गई। लेकिन आज हमारी वर्तमान परिस्थितियाँ बदल चुकी है। हर स्त्री अच्छे पदों पर कार्यरत है, नीचे से लेकर ऊंचे तक के पदों पर वह हम कार्यरत है। तो हम यह नहीं कह सकते कि राजयोग सिर्फ उसके पति के लिए, आज वर्तमान स्थिति के अनुसार स्वयं के लिए भी आकलन करना चाहिए। अब यह राजयोग कैसे बनता है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसमें कितने ही प्रकार के योग होते हैं और विपरीत राजयोग का आज मैं वर्णन करने जा रहा हूँ। आज राजयोगों में दोबारा एक बार और बता देता हूँ। स्त्री की कुंडली में यदि कोई सा भी राजयोग हो तो वह रानी के समान ऐशो आराम भोगती है। बहुत सुख सुविधा, भौतिक सुविधाएं, यानी कि सब तरह का पूर्ण सुख उसको प्राप्त होता है। वो दो तरह से प्राप्त हो सकता है। पहला तो उसके, उसका पति उन, उन राजयोगों के कारण उच्च पद पर और आसीन हो सकता है, और दूसरा राजयोग का जो प्रभाव पड़ता है वो स्वयं के लिए पड़ता है। तो मैं उसके स्वयं के लिए वर्णन करने जा रहा हूँ। तो ऐसे तो अनेक राजयोग है जिसके मैंने कल आपको बताया था। चंद्रमंगल अपार धन दे सकता है, गज केसरी योग, हंस योग, अनेक प्रकार योग हैं। लेकिन मैं आपको आज सिर्फ विपरीत राजयोग कैसे बनता है और क्या फल मिलता है उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। विपरीत राजयोग कैसे बनता है? कुंडली का छठा, आठवां और बारहवां भाव, यह भाव त्रिक भाव अर्थात दुखी भाव कहलाते हैं। इन भाव में यदि कोई ग्रह बैठ जाता है तो वो उस भाव को नष्ट कर देता है। इसी तरह से एक वैदिक ज्योतिष के अनुसार और भारतीय गणित के अनुसार एक सीधा सा मैं उदाहरण बताता हूँ। वह है ऋण गुणित ऋण बराबर प्लस परिणाम देता है। दूसरे तरीके से मैं बताता हूँ इसी उदाहरण को, minus into minus equal plus result देता है। तो ये प्लस जो रिजल्ट देता है यानी कि विपरीत राजयोग कहलाता है। अब विपरीत राजयोग भी तीन तरह के माने जाते हैं। पहला है हर्ष योग, हर्ष योग कैसे बनता है? छठे भाव का स्वामी यदि आठवें या बारहवें भाव में स्थित हो जाए तो ऐसी स्त्री शत्रुहंता, निरोगी, धनवान और कीर्तिवान हो सकती है। दूसरा भाव जो है वह सरल योग कहा जाता है। सरल योग कैसे बनता है? वो कुंडली का आठवें भाव का स्वामी यदि छठे या बारहवें भाव में स्थित हो तो ऐसी स्त्री कुंडली का विपरीत राजयोग सरल योग नाम से वह राजयोग कहलाता है। इसके परिणाम क्या मिलते हैं? इसके परिणाम वो स्त्री दीर्घायु होगी, धनवान होगी, कुशल वक्ता हो सकती है और कुशल वक्ता के साथ साथ कीर्तिवान भी हो सकती है। तीसरा विपरीत राजयोग जो मैं वर्णन करने जा रहा हूँ उसको कहते हैं हम विमल राजयोग। विमल राजयोग कैसे बनता है? बारहवें भाव का स्वामी यदि छठे या आठवें भाव में स्थित हो तो विमल राजयोग बनता है। विमल राजयोग क्या फल देता है वो भी बताता हूँ मैं। विमल राजयोग ऐसी स्त्री अल्प खर्चा करने वाली, मतलब ज़्यादा निरर्थक खर्चा नहीं करती, व्यर्थ खर्चा नहीं करती है, बहुत सोच समझ के खर्चा करने वाली और स्वतंत्र स्वभाव वाली, साथ ही धनवान कीर्तिवान हो सकती है। स्त्री के राजयोग के बारे में मैंने आपको ये जानकारी दी। इसके अलावा अनेक राजयोग हैं, मैं आपको समय समय पर आपको जानकारी देता रहूँगा। सिर्फ आपका सहयोग चाहिए, वो ये है कि आप हमको सपोर्ट करते रहें, हमारा उत्साह बढ़ाते रहें, तो मैं आपको अनेक उदाहरण सहित आपको ज्योतिषी ज्ञान देता रहूँगा। ऐसे आशा है कि आप आगे से आगे मेरा वीडियो देखते रहेंगे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।